हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Needpur Updates में आपका स्वागत है। आज मैं 67 bpsc और 68 bpsc के संदर्भ में बात करने वाला हूं, मेंस के strategy के संदर्भ में, और यह आयोग के द्वारा कहां कहां से किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस टॉपिक पर बात करने वाला हूं। यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप सभी को पता है, 67 bpsc के मेंस आपका होने वाला है 29/12/2022 को होने वाला है, और 68 का मेंस का होने वाला है 8/4/2023 को होने वाला है। ठीक है, 68 का आपका 8 जनवरी को अभी प्री, प्री का Exam होने वाला है। उसके संदर्भ में मैं एक वीडियो लेकर आऊँगा कि प्री और मेन प्री का आपका 68 का किस तरह प्रिपरेशन किया जाना चाहिए, कौन से टॉपिक पढ़ने चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले 67 68 bpsc mains strategy के संदर्भ में। और या जैसा कि आप सभी को पता है, प्री का Exam आपका तो वन लाइनर होता है, फैक्चुअल बेस होता है, लेकिन आपका मेंस जो है कंसेप्चुअल होना चाहिए। कंसेप्ट क्लियर रहेगा तभी आप अच्छे से लिख पाइएगा। उसी के संदर्भ में बात करने वाले हैं, कौन से टॉपिक पे फोकस करना है, कौन से टॉपिक पढ़ना है। Let's start करते हैं, आइए स्टार्ट करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी के थोड़ा जूम कर दे रहा हूँ, थोड़ा आसान लगेगा आप सभी अभी को देखने में। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे 67 68 bpsc mains strategy है। 67 bpsc mains आपका Exam होने वाला है 29/12/2022 को होने वाला है। आइए जीएस पेपर वन में जैसा कि आप सभी को पता है 300 मार्क्स का होता है। जीएस पेपर वन में आपका 3 पोर्शन होता है, हिस्ट्री होता है, करंट होता है, स्टैटिक्स होता है। ठीक है फ्रेंड्स, आइए इस हिस्ट्री में क्या पढ़ना है इसी के संदर्भ में बात करने वाले हैं। हिस्ट्री में, हिस्ट्री में आपको फोकस कहाँ करना है, 10 से 12 थीम है, टॉपिक है, उस पर फोकस करना है। जैसे आपका हो गया जवाहरलाल नेहरू पे हो गया, और महात्मा गांधी, टैगोर, संथाल विद्रोह, चंपारण सत्याग्रह, और भी आप देख लीजिएगा 10 से 12 थीम है जो इस पर फोकस करना जरूरी है, जिससे आपका 1 से 2 क्वेश्चन इससे आ जाएंगे। और एक क्वेश्चन आपका 38 मार्क्स का होता है, जैसा कि आपको पता है। और ठीक है फ्रेंड्स, और नेक्स्ट टॉपिक यह है हिस्ट्री का ही, पटना कलम और मौर्य कला। यानी बार बार bpsc आयोग के द्वारा जैसे आप प्रीवियस क्वेश्चन उठाएंगे तो आपको पता चलेगा कि bpsc mains का किस तरह अल्टरनेट करके क्वेश्चन पूछता है। जैसे कि पाल कला इस बार पूछ दिया, पट सॉरी पटना कलम पूछ दिया, तो नेक्स्ट अगले साल आपको मौर्य कला पूछेगा। ठीक है, पाल, ठीक है, उसके बाद मधुबनी पेंटिंग भी पूछा जाता है। खासकर ज़्यादातर आपको पटना कलम और मौर्य कला इससे क्वेश्चन पूछे गए हैं, और मधुबनी पेंटिंग से कम क्वेश्चन पूछे गए हैं। आप प्रीवियस में बेस्ट क्वेश्चन उठाइएगा, आपको पता चल जाएगा, आपको एक क्वेश्चन इससे फिक्स है हिस्ट्री का, आपका मेंस का मैं बता रहा हूँ। ठीक है, और इसके बाद क्या करना है, आपको मॉडल आंसर तैयार करना है।
और उस लिख, उससे लिखने का प्रयास करना शुरू कर देना है, क्योंकि आपके पास कम समय बचा हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, इस, इस टॉपिक को क्लि-, आपको क्लियर करना है और मॉडल आंसर तैयार करके उसको लिखने का प्रयास कीजिए। प्रीवियस क्वेश्चन उठाइए, प्रीवियस क्वेश्चन देखकर आप लिखने का प्रयास कीजिए, जिससे आपको कोई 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 भी आपके पास अगर सीनियर हो, कोई गाइडेंस हो, तो उनसे भी आप दिखाइए उनको क्वेश्चन, जो जो क्वेश्चन का आंसर लिख रहे हैं, जिससे आपको कहाँ कहाँ गलतियाँ कर रहे हैं, जिससे आपको लिखने में सुधार होंगे। ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं प्रीवियस पी वाई के प्रीवियस पाँच साल का क्वेश्चन उठाइए, उससे आप देखिए कि किस किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा हुआ है। जैसे मैं तो टॉपिक मैं बता ही दिया हिस्ट्री का, ठीक है, और जो भी क्वेश्चन प्रीवियस क्वेश्चन पूछा हुआ है उसको लीजिए और लिखने का प्रयास कीजिए। नेक्स्ट आपका यह है, इसमें हिस्ट्री में आपका छः क्वेश्चन दिया जाता है आयोग के द्वारा, जिसमें आपको तीन क्वेश्चन का जवाब दे-, देना पड़ता है, लिखना पड़ता है, और एक क्वेश्चन आपका अड़तीस मार्क्स का होता है। फ्रेंड्स, आपको 22 से 23 मिनट में एक क्वेश्चन आपको लिख देना है, क्योंकि इतना ही टाइम आपके पास बचा हुआ है, बच एक क्वेश्चन लिखने के लिए समय बचता है। ठीक है, नेक्स्ट हम करेंट अफेयर्स के बारे, बारे में बात करेंगे। करेंट अफेयर्स के बारे में बात करेंगे हम नेशनल और इंटरनेशनल। इसमें तो बहुत सारे पढ़ना पड़ता है, लेकिन इसमें कुछ इंपॉर्टेंट थीम है उस टॉपिक में, उस, उस पर मैं बता रहा हूँ। जैसे कि आप सभी को पढ़ना है यूएन रिपोर्ट के बारे में पढ़ना है, चाइना यूएसए, जैसे कि भारत के देश के जि-, जितने भी पड़ोसी है, भारत नेपाल के बारे में, भारत पाकिस्तान के बारे में, भारत बांग्लादेश, आसपास के जितने भी पड़ोसी हैं जिससे आपसी संबंध बना हुआ है, उसके संदर्भ में, उसके संबंध क्या-क्या है उसके संदर्भ में पढ़ना है। सेकेंड में आपको पढ़ना है टॉपिक जी ट्वेंटी हमेशा होते हैं, जी सेवन होते हैं, जी, जी जो भारत के सदस्य हैं, भारत जिस, जिस जगह में, मतलब भारत जो है इन्वॉल्व है, जैसे जी ट्वेंटी में भारत इन्वॉल्व होते हैं, जी सेवन में भारत इन्वॉल्व होते हैं, एस सी ओ में भारत इन्वॉल्व होते हैं, ओ आई सी में होते हैं, इस्लामिक संगठन है, बिम्स्टेक में, ब्रिक्स में, जितने भी संगठन में भारत सम्मिलित होते हैं, आप सभी को क्लियर कीजिएगा, इससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पूछे जाते भी हैं। आपको स्रोत क्या होना चाहिए, बुक, बुक कौन से पढ़ना है आपको, विजन को आप पढ़ लीजिए, विजन, विजन का या दृष्टि का आपका मैगजीन उठाइए, जिससे करंट आपके लिए बेहतर होगा। ठीक है, जिसमें आपका करंट में आपका चार क्वेश्चन में तीन क्वेश्चन लिखना अनिवार्य होता है। ठीक है, एक क्वेश्चन आपका अड़तीस मार्क्स का होता है और इसको भी बाईस से तेईस मिनट में आपको लिख देना है, प्रैक्टिस करना है लिखने का, क्योंकि रोज़ एक से एक से दो क्वेश्चन आप लिखिए जीएस में, और, और एक क्वेश्चन आपका ऑप्शनल में लिखना लिखिए, एक से दो क्वेश्चन ऑप्शनल लिखिए। ठीक है, टाइम निकाल कर नहीं लिखिएगा तो मेंस नहीं होगा। मेंस है लिखने का पोर्शन, लिखना पड़ता है मेंस को।
ठीक है फ्रेंड्स, आज हम बात कर फिर नेक्स्ट टॉपिक बात करने वाले हैं स्टैटिक्स के बारे में। स्टैटिक्स में क्या क्या पढ़ना है, सबसे पहले आपको बेसिक क्लियर करना है। जैसे कि अगर बहुत सारे छात्रों को बेसिक कमज़ोर रहता है, जैसे कि भिन्न का जोड़ घटाओ गुना भाग, इसे कमज़ोर रहता है, तो इस पर फोकस कीजिए। अगर यह सब ठीक है तो डायरेक्ट आप क्वेश्चन बनाना स्टार्ट कीजिए। आपको थोड़ा सा यह पता होना चाहिए, जैसे आपको परसेंटेज पता होना चाहिए, प्रॉफिट प्रॉफिट एंड लॉस पता होना चाहिए, रेशियो, एवरेज, ये सब पता होना चाहिए। बेसिक है जिससे आपका स्टैटिक्स क्वेश्चन बन जाएंगे। ठीक है, यह स्टैटिक क्वेश्चन आपको ठीक है। और उसके बाद स्टैटिक्स क्वेश्चन बनाने के लिए आपको प्रीवियस क्वेश्चन उठाइए। जितने भी मैं strategy बता रहा हूँ आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखना है और देखकर ही आपको तैयारी करना है। ठीक है फ्रेंड, जिससे काफ़ी आपको आसान होगा तैयारी करने के लिए। क्या पूछा जा रहा है, क्या हमको पढ़ना है, क्या हमको छोड़ना है, यह इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और उसके बाद प्रीवियस क्वेश्चन पाँच साल का आपको बनाया जाना है। और उसके बाद आपको स्टैटिक्स में क्या क्या पढ़ा क्वेश्चन पूछे जाते हैं आयोग के द्वारा, ग्राफ से आप क्लियर कर लीजिएगा, पाई डायग्राम से क्लियर कर लीजिएगा, बार डायग्राम से क्लियर कर लीजिए, इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और जैसा कि आप सभी को पता है चार क्वेश्चन में दो क्वेश्चन लिखना है, एक क्वेश्चन आपका छत्तीस मार्क्स का होता है। ओके, ठीक है फ्रेंड्स, और आपका जीएस पेपर वन कंप्लीट हो गया। मैं जीएस पेपर टू के संदर्भ में बात करने वाला हूँ अभी। ओके, ठीक है फ्रेंड्स, मुझे आशा आशा है कि आप सभी को समझ में आया होगा। आज जीएस पेपर टू के संदर्भ में बात करने वाले हैं। जीएस पेपर टू में आपका तीन सौ अंक का होता है। ठीक है, जीएस पेपर टू में तीन पोर्शन होते हैं, पॉलिटी होता है, ज्योग्राफी एंड इकोनॉमी होता है, साइंस एंड टेक होता है। पॉलिटी में क्या क्या पढ़ना है, कहाँ पे ज़्यादा फोकस करना है, पढ़ना तो बहुत सारे हैं, आपको डिटेल में पढ़ना है, लेकिन इस जो जो मैं बता रहा हूँ टॉपिक उससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं आयोग के द्वारा। ओके, ठीक है, संविधान की विशेषता पढ़ना है पॉलिटी में, प्रस्तावना पढ़ना है, प्रियम्बल के पढ़ना है, फंडामेंटल राइट पढ़ना है, फंडामेंटल ड्यूटी पढ़ना है, फेडरलिज्म पढ़ना है, डी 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 पी एस सी पढ़ना है, इमरजेंसी प्रोविज़न पढ़ना है, इलेक्शन कमीशन पढ़ना है। यह यह काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसको क्लियर कीजिएगा और इस पर प्रैक्टिस कीजिएगा प्रश्न उत्तर लिखने का। फिर भी मैं फिर बता रहा हूँ, जितने भी टॉपिक बता रहा हूँ आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप देखकर उसको लिखने का प्रयास कीजिए। ठीक है, इसमें आपका चार क्वेश्चन में तीन क्वेश्चन लिखना है, एक क्वेश्चन आपका अड़तीस मार्क्स का होता है इसमें भी। ओके, बाईस से तेईस मिनट में आपको क्लियर कर देना है। ज्योग्राफी इकोनॉमी में क्या क्या किस किस टॉपिक पर पढ़ना है, आपका ज़्यादा फोकस करना है एनर्जी पर फोकस करना है, क्लाइमेट जलवायु पर फोकस करना है, इन्वायरमेंट पर फोकस करना है, इकोनॉमिक प्लान क्या क्या है भारत सरकार और बिहार सरकार दोनों इंक्लूडेड होना चाहिए, डिजास्टर मैनेजमेंट के संदर्भ में पढ़ना है, W T world trade organisation के बारे में पढ़ना है, food security, agriculture, agriculture Bihar और देश के लिए यह इंपॉर्टेंट है, देख कर जाइए। एग्रीकल्चर से हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, भी भी आई है। ओके, पॉवर्टी एंड पॉपुलेशन के बारे में पढ़ना है, या ये आपको पढ़ना है बिहार प्लस भारत सरकार में क्या क्या प्लान है, ये भी ये भी पढ़ना है। इकोनॉमी क्या क्या आप प्लान बनाया बनाया जा रहा है बिहार सरकार के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा, उसके संदर्भ उसके रिलेटेड भी पढ़ना है। ओके, जिसमें आपको पता है चार क्वेश्चन में तीन क्वेश्चन लिखना है, एक क्वेश्चन अड़तीस मार्क्स का होता है, ठीक है। अब साइंस और टेक में, साइंस और टेक में कौन से टॉपिक, जैसे कि एनर्जी पढ़ना है, न्यूक्लियर न्यूक्लियर एनर्जी, जैसे कि साइंस एंड टेक में एनर्जी है तो साइंस एंड टेक का यूज कहाँ करेंगे, न्यूक्लियर एनर्जी का प्रयोग कैसे करेंगे, साइंस एंड टेक में यूज होता है। जैसे वेस्ट मैनेजमेंट, कूड़ा कचरा हो गया, इस सब के संदर्भ में साइंस एंड टेक का यूज क्या है, काम क्या है, इसके संदर्भ में पढ़ना है, ठीक है। क्लाइमेट चेंज के बारे में पढ़ना है, साइंस एंड टेक का पर, उसमें प्रयोग क्या क्या किया जा रहा है क्लाइमेट चेंज के बारे में, इसका प्रयोग का पढ़ना है, यूज करना है, ठीक है। और इसमें जैसा कि साइंस एंड टेक में पता है चार क्वेश्चन में दो क्वेश्चन लिखना है, एक क्वेश्चन आपका छत्तीस मार्क्स का होता है, ठीक है। और एक यहाँ पे मैं भूल गया हूँ, स्टैटिक्स आप ज़्यादा फोकस कीजिएगा, यह बहत्तर मार्क्स होता है, आप अच्छे से बना दीजिएगा, एक महीना फोकस कर दीजिएगा तो आपका बहत्तर मार्क्स क्लियर हो जाएंगे, जिससे आपका जीएस पेपर वन में काफ़ी मार्क्स इंक्रीज हो जाएगा। अब आइए ऑप्शनल के बारे में बात करते हैं। ऑप्शनल में हम बात करेंगे, ऑप्शनल तो सभी छात्र का अलग अलग होता है, सब अपने अपने लेवल पर प्रिपरेशन करेंगे, ठीक है। यह तीन सौ अंक होता है, या बारह क्वेश्चन में छः क्वेश्चन लिखना पड़ता है ऑप्शनल में, एक क्वेश्चन आपका पचास मार्क्स का होता है, ठीक है, जिसमें आंसर राइटिंग भी करना है। और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स आप देख लीजिएगा, आपका किस ऑप्शनल है, जो भी ऑप्शनल है आप देख लीजिए कौन कौन से टॉपिक है, जिस तरह मैं बता रहा हूँ उसी तरह एनालिसिस करके आप पढ़िएगा, अवश्य ही सफल होइएगा, ओके। और यह कल हिंदी, एक हिंदी है, हिंदी जो है यह क्वालिफाइंग नेचर का होता है, इसमें आपका तीस अंक लाना अनिवार्य होता है, तीस परसेंट, जिसमें हिंदी तो क्लियर हो जाएगा, बेसिक सिर्फ नाइन टेंथ का हिंदी रहता है वही है, उसको पढ़ लीजिए क्लियर हो जाएगा। तो हिंदी में आपका जो है आपका निबंध पढ़ना है तीस अंक आता है, व्याकरण तीस अंक आता है, वाक्य विन्यास पच्चीस अंक आता है, संक्षेपण आपका पंद्रह अंक आता है, ठीक है फ्रेंड्स। हो गया sixty seven sixty eight B P S C mains के strategy. और अच्छे से आप लोग प्रिपरेशन कीजिए और आप लोग जीएस पेपर वन का एक क्वेश्चन जी सॉरी जीएस का एक से दो क्वेश्चन रोज रोज लिखने का प्रयास कीजिए, कम से कम दो क्वेश्चन, क्योंकि आपके पास वक्त नहीं है। और ऑप्शनल का भी एक से दो क्वेश्चन लिखने का प्रयास कीजिए, टाइम निकाल कर लिखिए, प्रैक्टिस कीजिए। सभी सबसे पहले प्रीवियस प्रीवियस क्वेश्चन उठाना है, प्रीवियस क्वेश्चन आप के बी से ले लीजिए या किसी भी और पब्लिकेशन के ले लीजिए, उसको उठाना है मेंस का और उसको लिखने का प्रयास करना है और लिख कर आप उसको एनालिसिस कीजिए। अगर अगर कोई नहीं है तो चार पांच दोस्त मिलकर और उसके बाद उन सभी से मतलब एक दूसरे का अपना मॉडल आंसर दिखाइए, मैं जो लिखा हूँ कितना सही है कितना गलत है। थोड़ा आपसे सीनियर होगा उनसे भी संपर्क कीजिए और अच्छे से लिखने का प्रयास कीजिए। और मैं अगर आप मेरे मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, ताकि मैं आप सभी को टाइम टू टाइम अपडेट देता रहूँ, ठीक है। और अच्छे से आप लोग प्रिपरेशन कीजिए, अवश्य ही सफल होंगे। आपके पास बहुत कम समय बचा हुआ है, ठीक है। फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.